नमस्कार, जय जय मिथिला, जय दिनकर दीनानाथ। लोक आस्था के महापर्व छठ की हार्दिक शुभकामनाएं। हम आज मुंबई से छठ पर्व के कुछ दृश्य आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि मैथिल समन्वय समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष kamalseth जी, जो राजद के नेता हैं, वो पानी में खड़े हैं। हम भी इस कृत्रिम तालाब पे जो उत्सव हो रहा है उसमें शामिल हुए हैं। बहुत ही मनोरम दृश्य यहाँ देखने को मिल रहा है। हजारों की संख्या में लोग यहाँ उपस्थित हैं। लोक आस्था का ये महान पर्व छठ, जो पांच दिनों तक उत्सव के रूप में मनाए जाते हैं। पहले नहाए खाए, उससे पहले अरबा अरबाइन लोग खाते, उसके बाद नहाए खाए, उसके बाद खरना होता है, उसके बाद शाम के समय सूर्यदेव को अर्घ देते हैं और सुबह में पांचवें दिन हम उगते हुए सूर्य को अर्घ दे करके इस पर्व को संपन्न करते हैं। यह महान आस्था का महान पर्व है। ऐसी मान्यता है कि इस पर्व को जो निष्ठा से नियम पूर्वक जो मनाते हैं, सूर्यदेव उनके हर एक मनोकामना को पूर्ण करते हैं। आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पे जो है सो किस तरह लोग हजारों की संख्या में यहाँ उपस्थित हैं। यह मुंबई के NALLASOPARA WEST यशवंत गौरव के परिसर में कृत्रिम तालाब खोद करके बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ व्यवस्था किया गया है। राष्ट्रीय जनता दल के नेता kamalseth जी हैं, उन्होंने ये व्यवस्था किया है। यहाँ हजारों की संख्या में यहाँ बहुतायत से जो बिहार और उत्तर प्रदेश के जो लोग यहाँ रहते हैं उनकी सुविधा के लिए यहाँ यह व्यवस्था किया गया है। यशवंत गौरव कॉम्प्लेक्स, हालांकि यह आयोजन जो यशवंत गौरव कॉम्प्लेक्स में हो रहा है, इससे पहले लोग जुहू तट या कलम बीच, राजौरी वहाँ जाते थे, लेकिन यहाँ से दस किलोमीटर का वह डिस्टेंस है। वहाँ जाने में लोगों को असुविधा होती है, तो लोगों की सुख सुविधा को ध्यान में रखते हुए यहाँ इस उत्सव को मनाया जा रहा है। कृत्रिम तालाब के माध्यम से आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह माता और बहन पानी में खड़े हैं और सूर्यदेव को आराधना कर रहे हैं। दोस्तों, लोक आस्था के इस महापर्व के माध्यम से बिहार विश्व को एक संदेश देता है कि हम उगते हुए और डूबते हुए दोनों सूरज का आराधना करते हैं और इस पर्व को जो निष्ठापूर्वक जो मनाते हैं और जो नियम पूर्वक इसका पालन करते हैं, उनको हर एक मनोकामना सूर्यदेव पूरा करते हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह हजारों की संख्या में लोग उपस्थित हैं और सूर्य की आराधना कर रहे हैं। आप सुबह का अर्घ देते हुए जो पानी में खड़ा होकर के माता और बहन सूर्य देव की प्रतीक्षा में है कि जल्दी सूर्य देव उगेंगे और उनके अर्घ को स्वीकार करेंगे। आप जगह जगह देख सकते हैं कि बैनर भी लगे हैं और जो kamalseth के जो चाहने वाले हैं वो लोग बैनर लगाए हैं और शुभकामना दे रहे हैं। आप सभी को अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करके हमें मोटिवेट करें।